अलो फ्रेंड, ट्रेडी विट मैंक के करेंट अफ़ेर से सिन्माप का स्वाधत है ये करेंट अफ़ेर SSC, बैंकिंग, रेलवे, स्टेट PCS, CDS, CAPF, NDA और अधर कंपेटिटिव एकजमादी में सहाइक होंगे आज की डेट है 18 नभंबर 2020, तो चलिए आज का करेंट अफ़ेर सुरू करते हैं आज का पहला प्रस्न है, चुना आयोग ने हाली में किस अभिनेता को पंजाब का स्टेट आइक़न नियुक्त किया है आफशन A, सोनुसूद, आफशन B, सेखर कपूर, आफशन C, अक्षे कुमार, आफशन D, सल्मान खान देखे जैसे Election Commission of India ने एकटर सोनुसूद को पंजाब स्टेड आइकन की रूप में अपॉइंट किया है सोनुसूद पंजाब के मोगा जिले में रहने वाले हैं सोनुसूद को बतोर एक्टर पूरे देश में पहले से ही लोग जानते हैं उनने हिंदी, पंजाबी और दक्षिल भारती सिनामे में काम किया है लेकिन उनकी एक अलग पहचान उस वक्त बनी जब उन्होंने और उनकी टीम ने कोरोना वायरिस महामारी के दौरान लॉकडाउन में फसे प्रवासी मजदूरों को उनकी घर पहुंचाने में बढ़ चड़ कर मदद की तो इसका सही अंसर होगा ओफशन ए सोनुसूद चले नेक्स्ट कुशन पर चलते हैं आफशन ए चिराग पास्वन, आफशन बी नितिसकुमार, आफशन दी सुसील मोधी देखिए नितिसकुमार ने 16 नवंबर 2020 को सातवी बार बिहार में मुख्यमंत्री पत की सपत ले ली है राजबबन में आउजित सपत ग्रहण सामारों में नितिसकुमार समेत 15 मंत्रियों को राज़ेपाल फागु चोहान ने पद और गोपिनियता की सपत दिलाई है नितिसकुमार ने 16 नवंबर 2020 को सातवी बार बिहार के मुख्यमंत्री पद की सपत ले ली है नितिसकुमार सबसे पहले जो है आपका 3 मार्च 2000 को मुख्यमंत्री बने थे हाला कि बहुमत नहीं होने की कारण मात्र साथ दिन बाद ही उनकी सरकार गिर गई थी आपको बता दे कि बिहार की जो भी ए तो सीम है और एक डिप्टी सीम है आपका रेनु देवी बनी है ठीक है रेनु देवी बनी है डिप्टी सीम और ये बिहार की पहली महिला डिप्टी सीम बनी है पूर में बिहार सरकार में मंत्रीपत का सम्हाल चुकी रेणु देवी इस बार बेतिया से पांचवी बार बीजेपी विधायक के तौर पर चुनी गई है पंदर नभंबर दो हजार बीस को बीजेपी विधान मंडल दल की बैठक में तारकी सोर प्रसाथ को नेता और रेणु देवी को उपनेता चुना गया था तो इसका सही इंसर होगा ओफशन B इनतिसकुमारे धियान रखेगा यह पहली है ठीक है पहली डिप्टी सीम बनी है बिहार की चले नेक्स्ट कुश्चन पर चलते हैं हाली में स्पेस एक्स ने नासा के लिए पहली पूर्ण व्यवसाइक उडान से कितने अंतरिक्ष यात्रियों को अंतरास्टी अंतरिक्ष इस्टेशन भेज दिया है ओफशन A 7, ओफशन B 10, ओफशन C 4, ओफशन D 5 अमेरिकी Aeronautics Company इसमें Space X के रॉकěट से 4 अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष इस्टेशन के लिए रवारा हो गया है नासा के लिए Space X ने रूस पर निर्भरता खदम कर दी है SpaceX एक नीजी कमपनी है और इसके संस्थापक ऐलन मस्क है नासा का वास्तविक उदेश एलन मस्क की कमपनी की मदद से ब्रम्हान में मौजूद अन्य ग्रहों पर वस्तिया वसाने के लिए काम करना है आपको ध्यार में रखना होगा कि यह जो है यह नासा के तिहास में यह पहली बाणिजिक मानव अंतरिक्ष यान प्रणाली के हिस्ते करूप में स्पेस एक्स के क्रूड रेगन स्पेस क्राफ्ट जिसे रेसिलेंग्स कहा जाता है कि माइधम से चार अंतरिक्ष यात्रियों का एक दल कैनेडी स्पेस तेंटर से अंतरास्टिय अंतरिक्ष एजनसी इस्टेशन के लिए रवाना हुआ है यह ध्यान अखेगा पहली पूर्ण वेवेसाई कुडान है ठीक है तो इसका सही अंसर होगा ओफ्षण सी चार चले नेक्स्ट कुशन पर चलता है हाली में किस खिलाडी ने मास्टर स्कोल टूनॉमेंट 2020 का खिताब जीत लिया है ओफ्षण ने टाइगर वोट्स ओफ्षण बी बिजय सिंग ओफ्षण सी फिल्म मिकलसन ओफ्षण डी डस्टिन जॉन्सन देके दुनिया के नंबर वन खिलाडी डस्टिन जॉन्सन ने अंतिम दौर में चार अंडर 68 के स्कोर के साथ मास्टर स्कोल टूनॉमेंट का खिताब जीत लिया है जॉन्सन का कुल स्कोर 20 अंडर 268 रहा उन्होंने जो है साल 1971 में टाइगर वोट्स के बनाए रिकॉर्ड को 200 से तोड दिया जॉर्डन स्पीट ने भी साल 2015 में इस रिकॉर्ड की बराबरी की थी डस्टिन जॉन्सन ने पांच सौट से जीत दर्ज की जो 1997 में वोट्स की रिकॉर्ड 12 सौट से जीत के बाद सबसे बड़ी जीत है तो इसका सही अंसर होगा ऑफशन डी डस्टिन जॉन्सन चले नेक्स्ट कुश्चन पर चलते हैं अंतरास्टिय चात्र दिवस निम्मे में की चात्र अंतरास्टे चात्र दिवस मनाते हैं हजारों चात्र कारिकर्मों में पूरे उत्सा के साथ भाग लेते हैं अंतरास्टे चात्र दिवस का इतिहास जो है आपका 28 ओक्टूबर 1939 की घटना से जुड़ा हुआ है दुनिया भर की कई उनिवर्सिटी सांस्कृतिक बह जटन भी अंतरास्टे चात्र दिवस के अवसर पर कारिकर्मों का आयोजन करते हैं तो इसका सही अंसर होगा option A 10 नभंबर चले next question पर चलते हैं हाली में किस राज्य सरकार ने फरजी जाती प्रमान पत्र रखने वाले सभी करमचारियों को बर्खास करने का निर्देश दिय option C बिहार option D पंजाब देखे 36 गड़ के मुख्यमंतरी भुपेज बगहल ने एक बाद फिर फरजी जाती प्रमान पत्र के आधार पर कारिरत सासके सेवकों को सेवा से बर्खास करने का निर्देश दिया है मुख्यमंतरी ने कहा कि फरजी जाती प्रमान पत्र रखने वाले ऐसे सासके सेवकों को जिने नियाले से स्थगन आधेश नहीं मिला है उन्हें सेवा से ततकाल बर्खास किया जाएगा मुख्यमंतरी ने कहा कि स्थगन आधेश वाले मामलों में महाधिवक्ता 36 गड़ के माध्धम से सिगर सुनवाई करने के लिए उच्च नियाले से अनुरोध किया जाएगा तो इसका सही अंसर होगा ओफ्षन B 36 गड़ चलिए नेक्स्ट कुश्चन पर चलते हैं सिक्किम के चौथे मुख्यमंतरी निम्ने में से कौन थे जिनका हाली में निधन हो गया ओफ्षन A कांजी लेंडूप दोरजा दोरजी ओफ्षन B नरभादुर भंडारी ओफ्षन C संचमान लिम्बू ओफ्षन D पवन कुमार चामलिंग देखें जो सिक्किम के पूर मुख्यमंतरी संचमन लिम्बू जो कि सिक्किम के चौथे मुख्यमंतरी थे उनका लंबी विमारी के बाद 73 साल की उम्र में निधन हो गया है 17 जून 1994 से 12 दिसमबर 1994 के दोड़ान सिक्किम के मुख्यमंतरी थे उनकी कारेकाल के दौरान सिक्किम में अन्य पिछड़ा बर्क का केंदरी अधिनियम कानुन किया गया था सिक्किम की राजधानी गंग टोक है सिक्किम की जो जन सेंक्या है भारत के राज्जो में नियुन्तम तथा छेत्रफल गोवा के पश्चात नियुन्तम है तो इसका सही अंसर होगा, option C, संचोमान लिम्बू चले next question पर चलते हैं हाली में नागरिक पंजीकरण, प्रणाली पर आधारीत, भारत के महतपूर आकड़े बीटल स्टेटिक्स on India based on the civil registration system नामक रिपोर्ट के अनुसार कौन से राज्य ने देश में जन्म के समय सबसे अच्छा लिंग अनुपात दर्ज किया है option A, नागालेंड, option B, मिजोरम, option C, अरुनाचल प्रदेश, option D, केरल नागरिक पंजीकरन प्रणाली पर आधारीत, भारत के महतपूर आकड़े बीटल स्टेटिक्स on India based on the civil registration system नामक रिपोर्ट के अनुसार अरुराचल प्रदेश ने देश में जन्म के समय सबसे अच्छा लिंग अनुपात दर्ज किया जबकि मनिपूर ने सबसे खराब लिंग अनुपात दर्ज किया है उलेखनी है कि रजिस्टार जनरल द्वारा प्रकासित इस रिपोर्ट में 30 राज्यो और केंदर सासित प्रदेशों द्वारा उपलब्द कराएगे आकड़ो के अधार पर तैयार किया गया है ध्यान रखेगा इसमें पूरा टूटल आपका केंदर सासित प्रदेशों और राज्यों को सामिल लेकिया गया है सिर्फ 30 राज्यों और केंदर सासित प्रदेशों से उपलब्द आंकड़ है तो इस रिपोर्ट के नुसार जो है अरुनाचल प्रदेश में जन्म लेने वाले प्रती हजार पुरुसों में आपका 1084 लड़किया जन्म लेती है अरुनाचल प्रदेश के बाद आपका जो है नागालेंड में है 957 आता है ठीक है तो दिहान रखेगा यह सबसे ज़्यादा है अगर बात करते हैं सबसे खराप रदेशन के बारे में तो सबसे खराप रदेशन जो है आपका वो आपका मनिपूर का है जहांपे 757 लड़कियों जन्म लेती है इसके बाद आपका लक्षिदीप का है जहांपे 839 और उसके बाद आपका दमनोदीप 877 उसके बाद पंजाब और गुजरात में आपका 896 लड़किया जन्म लेती हैं तो इसका सही अंसर होगा option C अरोनाशल प्रदेश चले next question पर चलते हैं हाली में चीन के नेत्योत में कितनी आसियान देशों और ऑस्ट्रेलिया चीन जापान दक्षण कोरिया तथा न्यूजलेंड ने छेत्रे व्यापार व्यापक आर्थिक साजितारी यानि RCEP पर हस्ता 11, option B 10, option C 14, option D 13 देखें जो हाली में चीन के नेत्योत में 10 आसियान देशों और ऑस्ट्रेलिया चीन, जापान, दक्षण कोरिया तथा न्यूजलेंड ने भारत के बिना ही छेत्रे व्यापक आर्थिक साजितारी पर हस्ताचर कर लिये हैं भारत के पास 20 में सामिल होने का ज जाता है तो भारत इसमें सामिल होने के लिए फिर बात्सीत सुरू कर सकता है बात करते हैं आर्सी एपी के बारे में तो आर्सी एपी भारत समित एसिया प्रसांत छेत्र में कुल सोल देश का कुल सोलो देशों के बीच प्रस्ताविक एक मेगा मुक्त व्यापार समझोता है भारत ने है आपको पता होगा जो पिछले साल है इसमें सामिल होने से इंकार कर दिया था तो इसमें फिलाल जो है भी 10 आसियान देश सामिल है समेट जो आपका दस आसियान देश और इसमें आपका आस्ट्रेलिया, चीन, जापान, दक्षिन कोरिया और न्यूजलेंड सामिल है आपको पता होगा कि इसमें टैरिफ कम करने के आधार पर जो है आर्सीपी के अनुसार सभी सदेश से देशों को टैरिफ में कमी करना था लेकिन इनको यह बात नहीं माना गया है तो कुछ ऐसे सर्थ थे भारत के जो आर्सीपी नहीं माने तो इसलिए भारत जो है इसमें अलग हो गया था ठीक है और सबसे बड़ा में रीजन आपको पता होगा चाइना जो है सबसे बड़ा में रीजन है क्यूंकि अगर यह आपका शाजीदारी हस्ताचर करता है भारत तो आपको मुक्त व्यापार चीन को मिल जाएगा भारत में जिससे की हमारे जो हमारे जो है लोकल बिजनस पे अफेक्ट पड़ सकता है इसलिए इससे हम अपी जो है इंडिया भी बाहर रहा है ठीक है तो इसका सही अंसर होगा option B 10 चले next question पर चलते हैं हाली में प्रधानमंत्री मोदी ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जेनाचारी स्री विजय बल्लव सुरीश्वर जी महराज की 115 जैनती 191 जैनती के उपलक्ष में सांती की प्रतिमा का अनावरण कौन से राज जमे किया option A गुजरात, option B बिहार, option C उत्राखन, option D राजस्थान देखे हाली में जो है आपका प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये जेनाचारी स्री विजय बल्लव सुरीश्वर जी महराज की 191 जैनती के उपलक्ष पे सांती की प्रतिमा का अनावरण राजस्थान की पाली में किया गया है आपको बता होगा जो सांती की प्रतिमा नहीं स्टेचू आफ पीस है ना ठीक है और अस्ट धातों से बनी यह मूर्ती जो है जमीन से आपका 27 फीट उची है और इसका अगर वजन का बात करें तो यह 1300 किलोग्राम है ठीक है जिनचारी स्री वललव विजे वललव सुरिश्वर जी महराज के सम्मान में अनावरण की जाने वले प्रतिमा को स्टेचू आफ पीस का नाम दिया गया है बात करते हैं सुरिश्वर जी महराज के बारे में तो आचारे विजय वल्लव जैन धर्म की स्वेतांबर संप्रदाइक के संथे उनका जन जो है आपका 1870 इस्वी में हुआ था इस्वी में गुजरात के बडोदा में हुआ था आचारे बिजेवल लव स्वयम खादी धारन करते थे और आजादी के समय हुए खादी उस्व देश आंदलोन में भी सक्रिय रहे। उनकी उपदेशों से प्रेटी इप्रेडित होकर लोगों ने उन्हें पंजाब केशरी क्यूपाधी धी। जैनस प्रदाय के उत्थान और उसकी सिक्षाओं को फैलाने में उपने कार्यों के लिए उन्हें ज्यूग प्रदान कहा जाने लगा। तो इसका सही अंसर होगा आव नाइस टे, तक केर